चाइना ये चीज़ तो समझता है कि इंडिया जो है वो एक पोटेंशियल पावर है, पोटेंशियली एक स्ट्रॉन्ग मुल्क है जिसके ऊपर पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी बैंक कर रही है। समझ रहे हैं आप बात को? यानी कि पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी ये समझती है they are taking India serious player in Indo Pacific.
आप तो बिल्कुल इस वक्त अफगानिस्तान वाली सूरत हाल है।
वो देखो आसमान में क्या है। अरे ये इतनी तेज रफ्तार, ये क्या चीज है जो चांद की तरफ जा रही है? गौर से देखो जरा। अरे ये तो यूएस डॉलर है।
मेरा ख्याल है पुतिन खुद हैरान होगा कि यार इनको कोई समझाने वाला नहीं है, मैं हालत जंग में हूं, मैं अटैक कर रहा हूं और ये बंदे यहां पैसे मांगने आ गए। मेरा मैं खुद हैरान हो गए वो यार कि ये कितने बड़े कितने बड़े फकीर हैं ये, ये कितने प्रोफेशनल फकीर हैं ये। वो रशियन हंसते होंगे बैठ के।
इमरान खान को सामान शिफ्ट करने वाली कंपनी से राब्ता से राब्ता कर लेना चाहिए क्योंकि अब उनके इक़्तिदार के दिन गिने चुने रह गए हैं।
हमने दुनिया को ये कह दिया, हमने उनको यूं कह दिया, हमने उनको कहा हम्म, हम्म, तुमसे बात नहीं करते।
They are speaking less and they are doing more. That is a wise strategy by the way.
यानी एक दूसरे को नीचा दिखाने की गेम चल रही है और अगर ये गेम उल्टी पड़ गई तो फिर क्या होगा?
चाइनीज क्यों परेशान है? असल वो क्यों इधर पहुंच गए हैं? अब चाइना जो है वो समझता है कि ऑस्ट्रेलिया हो, जापान हो, ये या बाकी इंडो अमेरिका हो, ये जो इंडो पैसिफिक के ममालिक है वो तो सारे इंडिया आ रहे हैं।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसा कि दोस्तों आपने क्लिप में देखा, पाकिस्तान मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि चीन भली भांति जानता है कि इस रीजन में सबसे ज्यादा अहमियत भारत की है। पाकिस्तान तो एक प्यादा है जिसे जब मर्जी जिस तरफ भी घुमा लिया जाता है, जबकि भारत से बात करने से पहले सौ बार सोचना पड़ता है। दूसरी तरफ अब इमरान खान की हुकूमत जाते देख इमरान खान के पसंदीदा एंकर्स की चीखें निकल रही हैं और वो बता रहे हैं कि इमरान खान के जाने के बाद हमारा जीना मुश्किल हो जाएगा। हर समय भारत को कोसने वाली एंकर अब हर रोज अपने देश के हालातों पर बातचीत कर रही होती है। इमरान खान जहां भी जाता है उसका कटोरा उसके पहले पहुंच जाता है। इस पर Pakistani Media ने इमरान खान की खूब खिल्ली उड़ाई है। Pakistani Media ये बता रहा है कि रूस के राष्ट्रपति तो कहते होंगे कि किन प्रोफेशनल भिखारियों से पाला पड़ा है। So friends, let's start this very interesting video. Thank you so much.
एक बड़ी डेवलपमेंट है कि चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर वांग यी जो हैं वो इंडिया में अपने काउंटर पार्ट जो हैं जयशंकर से मिले हैं और इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो हैं उनसे भी अजीत डोभाल साहब से भी उनकी मुलाकात हुई है। और ये बेसिकली आप कह लें कि पहला हाई लेवल विजिट था जब से लद्दाख पे जो एक स्टैंड ऑफ हुआ जिसमें चाइनीज़ और इंडियन फौजियों की जानें भी गई और उस वक्त एक बड़ा ग्लोबल एक ये पता चला कि शायद जो अब ये दो बड़े जो जिसे कहते हैं ना बड़े लीडर्स, बड़े ममालिक जो हैं ये आपस में क्लैश करने वाले हैं और पता नहीं चीन क्या करेगा और पता नहीं भारत से क्या होगा और इस तरह की बड़ी बातें। खैर एनी हो, मैंने इसको थोड़ा सा मॉनिटर करने की कोशिश की और ये समझा है कि चाइना ये चीज़ तो समझता है कि इंडिया जो है वो एक पोटेंशियल पावर है, पोटेंशियली एक स्ट्रॉन्ग मुल्क है जिसके ऊपर पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी बैंक कर रही है। समझ रहे हैं आप बात को? यानी कि पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी ये समझती है they are taking India serious player in Indo Pacific, ठीक है जी। और और जिसे वो कहते हैं कि हमने अपने नेशनल सेंटिमेंट्स वो चाइनीज को बता दिए। जब जयशंकर ये कह रहे हैं कि हमने नेशनल सेंटिमेंट चाइनीज को बता दिए हैं, दैट मींस कि इंडिया वाज शोइंग कि वो जो एक नेशनलिस्ट सेंटिमेंट है, वो जो गुस्सा आया था इंडिया के अंदर, वो जो टीवी टूटे थे, वो जो 59 ऐप्स बैन की गई थी, वो जो एक सारी की सारी एक लंबी जो पिछले दो साल पहले हुआ, so they are speaking less and they are doing more. That is a wise strategy by the way. इसको आप और सारे का सारा जो सेंटिमेंट है बीजेपी ने through media and through some of their second cadre जो है या थर्ड कैडर या बाकी जो कैडर है लीडरशिप से उससे बिल्ड किया। ये एक स्ट्रेटजी है मेरा ख्याल है जिसको समझने की जरूरत है। और चाइनीज क्यों परेशान है, असल वो क्यों इधर पहुंच गए हैं? अब चाइना जो है वो समझता है कि ऑस्ट्रेलिया हो, जापान हो, ये या बाकी इंडो अमेरिका हो, ये जो इंडो पैसिफिक के ममालिक हैं वो तो सारे इंडिया आ रहे हैं। अभी 21 मार्च को एक वर्चुअल समिट हुई इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी की और Australian prime minister Scott Morrison की, और उन्होंने यही बात की कि जी पीस एंड ट्रंक्विलिटी। अच्छा, ये पीस एंड ट्रंक्विलिटी का जो लफ्ज है ये बार बार इंडियन फॉरेन ऑफिस से सामने आ रहा है, जो कि वो कह रहे हैं कि जी हमें इसेंशियल प्री रिक्विजिट चाहिए ताकि हम नॉर्मलाइज कर सकें रिलेशन। और ये आज भी मैं देख रहा था कि जो जयशंकर हैं इंडियन फॉरेन मिनिस्टर, वो पीस एंड ट्रंक्विलिटी पे बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं, यानी कि आपको अमन भी चाहिए और हालात को नॉर्मलाइज और ठंडा करना है, और ये चीजें फिर आप आगे की तरफ जा सकते हैं। अब देखें कि ये जो क्वाड है that basically is a pain, एक बहुत बड़ी पेन है जो कि चाइनीज के माइंड में 24 घंटे रहती है, और वो एक ही बात कह रहे हैं free open and inclusive Indo Pacific. अच्छा, इसकी ना एक अगर आप ये जितनी भी स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन होती है इसकी बहुत सिग्निफिकेंस है। जब क्वाड के चार ममालिक ये कह रहे हैं free open and inclusive Indo Pacific, तो ये वो एरिया था जहां पे चाइनीज जो थे वो अपनी मर्जी से जो मर्जी किया करते थे।
वो जिसके ऊपर मर्जी वो कर दें। अब वो क्या कह रहे हैं, अब दुनिया का ध्यान क्योंकि इधर हो गया है, तो वो क्या कह रहे हैं, free and open Indo Pacific, inclusive Indo Pacific.
और आप भागकर, आपने इंप्रेशन ये दिया कि बाइलैटरल ट्रिप है, आप भागकर वहां चले गए, वहां मिन्नतें तरले और थर्ड, उन्होंने थर्ड लेवल का जो डिप्लोमेट भेज के आपको एयरपोर्ट पर रिसीव किया और उसके बाद आपने मिन्नतें समाजतें करके वहीं से चाइना की, आप रशिया उस वक्त चले गए जब मेरा ख्याल है पुतिन खुद हैरान होगा कि यार इनको कोई समझाने वाला नहीं है, मैं हालत जंग में हूं, मैं अटैक कर रहा हूं और ये बंदे यहाँ पैसे मांगने आ गए। मेरा मैं खुद हैरान हो गए वो यार कि ये कितने बड़े कितने बड़े फकीर हैं ये ये कितने प्रोफेशनल फकीर हैं ये। वो रशियन हंसते होंगे बैठ के कि अल ईमान अल ईमान, यार ये कितने बड़े भिखारी हैं ये कि दुनिया जल रही है, थर्ड वर्ल्ड वॉर शुरू हो रही है, हम मार रहे हैं और ये पैसे मांगने आ गए। ये खैरात देखो ना कितने प्रोफेशनल फकीर हैं। मैं खुद कई दफा हैरान हूं कि इनको कोई समझाने वाला नहीं है, कोई इनकी मोरालिटी नहीं है, कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है कि यार सारी दुनिया बेचारे वो। अच्छा दूसरा आपको ये मैंने बल्कि एक और ब्लंडर आप तो कह रहे हैं, इनका ब्लंडर ये था कि पाकिस्तानी एम्बेसडर जो, जो यूक्रेन में था वो यूक्रेन को जाके उनको कह रहा था हम आपके साथ हैं। प्रेसिडेंट रशिया चले गए और इनका जो वो, वो वहां पे जो एम्बेसडर है खोखर साहब, वो जाके तो यूक्रेन के मिलके जाके उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान इज विद यू. मेरा जो आपका एम्बेसडर है उसका नैरेटिव कुछ और है, प्राइम मिनिस्टर का नैरेटिव कुछ और है।
वो कहती हैं कि अब इमरान खान को सामान शिफ्ट करने वाली कंपनी से राब्ता से राब्ता कर लेना चाहिए, क्योंकि अब उनके इक़्तिदार के दिन गिने चुने रह गए हैं। मरियम हुकूमत के हॉर्स ट्रेडिंग के इल्ज़ाम को रद्द करते हुए कहती हैं कि किसी मुनहरिफ अरकान को एक पैसा भी नहीं दिया गया। और मरियम का ये भी कहना है कि हुकूमत का काम सिर्फ झूठ बोलना, इल्ज़ाम तराशी करना है, अपने हरीफों पर बोहतान लगाना ही हुकूमत का हथियार है, लेकिन बहुत जल्द तमाम सरकारी अमलाक झूठ, नफ़रत और करप्शन से खाली हो जाएंगे। यानी एक दूसरे को नीचा दिखाने की गेम चल रही है। और अगर ये गेम उल्टी पड़ गई तो फिर क्या होगा, फिर कैसे चलेगा? ऐसे तो बिल्कुल नहीं चलेगा।